हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप अच्छे होंगे। आज हम लोग बात करेंगे टॉयलेट के बारे में। वैसे भी मेरे बहुत सारे वीडियोस ऐसे हैं जो टॉयलेट के बारे में मैंने बताई हूँ और ये भी टॉयलेट के बारे में ही है। नॉर्मली टॉयलेट से बहुत ज़्यादा बदबू आती है, बैड स्मेल आते हैं और इसमें ना कॉकरोच कभी कभी मच्छर वगैरह आ जाते हैं, तो भाई वो नहीं आना चाहिए। उसके लिए क्या उपाय करें तो मैं आज आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो हमने ये रेमेडी तैयार किए हैं। ये रेमेडी कैसे तैयार करते हैं उसके बारे में मैं बाद में बताऊंगी। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इनको अच्छी तरह से टॉयलेट को जो है ना वो साफ़ कर लेंगे। तो टॉयलेट साफ़ करने के लिए क्या करें, ये जो रेमेडी हम लोग तैयार किए हैं वो रेमेडी को डाल दें, देखिए इस तरह से। उसके बाद में एक ब्रश लेना है। नॉर्मली टॉयलेट घसने की जो ब्रश रहती है नॉर्मली सभी के घर पर रहती है, तो वही ब्रश को लेना है और वही ब्रश की सहायता से अच्छी तरह से घस लेना है। इसमें ना तो टॉयलेट क्लीनर की ज़रूरत है ना ही हार्पिक की ज़रूरत है। बिना आप टॉयलेट क्लीनर और हार्पिक के आप अपने टॉयलेट को जो है वो चमका सकते हैं। और जो चीज़ें जो चीज़ें की हम लोग रेमेडी तैयार किए हैं वो चीज़ें जो है वो हमारे घर पे ही मिल जाती है। और ये इस तरह से अगर आप टॉयलेट साफ़ करोगे तो आपके जो टॉयलेट है उसमें मच्छर बिल्कुल नहीं आएंगे, बैड स्मेल नहीं आएगी। और दूसरी बात, कोई भी कॉकरोच या फिर जो भी कीड़े मकोड़े या फिर फंगस जो रहते हैं ना वो बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो हम लोग इसमें सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स बोल सकते हैं जिससे जो मोर्टिन रहता है ना, नॉर्मली सभी के घर पे आजकल मोर्टिन रहता है all Out, तो हम लोग उसका इस्तेमाल जो है किए हैं। तो उसकी सहायता से अगर आप टॉयलेट को साफ़ करोगे तो बिल्कुल भी आपके टॉयलेट में मच्छर, मक्खियाँ, कॉकरोच और जो फंगस आते हैं ना वो बिल्कुल नहीं आएंगे और बैड स्मेल भी ख़त्म होगी। तो मैंने इन्हें अच्छी तरह से घस ली हूँ, देखिए आप देख रहे हैं इस तरह से घस लेना है। उसके बाद में घसने के दस मिनट बाद इन्हें दस मिनट रख देना है। उसके बाद में दस मिनट के बाद में क्या करना है, पानी डालना है। तो आप देखोगे कि आपके जो टॉयलेट है वो कितनी अच्छी तरह से क्लीन हो गया है। बिल्कुल भी हम लोग कुछ किए नहीं है, बस थोड़े से जो रेमेडी हम लोग तैयार किए थे वो रेमेडी को डाले हैं और हल्के हाथ से घसे हैं और हमारी जो टॉयलेट है एकदम क्लीन हो गई है। और दूसरी बात, इसमें अब बिल्कुल भी मच्छर नहीं आएंगे। कम से कम एक वीक तक तो इसमें मच्छर बिल्कुल नहीं आएंगे। एक वीक के बाद में क्या करें, आप फिर से इसी तरह से घस ले तो आप देखोगे कि महीने में सिर्फ तीन से चार बार आपको घसने की ज़रूरत पड़ेगी इस तरह से। अगर आपके मतलब कि टॉयलेट में मच्छर नहीं चाहिए तो आप इस तरह से घसिए। और मेरे वीडियो को आप कहाँ से, कौन से शहर से देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे शहर का नाम जो है वो कमेंट करें, तो मुझे पता चलेगा कि मेरी जो वीडियो है कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। तो हम लोग क्या करेंगे, रेमेडी तैयार कर लेंगे। तो रेमेडी तैयार करने के लिए मैंने इस तरह से प्लास्टिक के जो बर्तन है ना, प्लास्टिक के बॉल या फुल कोई भी आप ले सकते हैं तो वो ले। उसके बाद में इसमें डालना है नमक। नॉर्मली नमक ही क्लीनर का काम करती है तो नमक डालना है। नमक हम लोग एक टेबल स्पून के करीब डालेंगे। उसके बाद में इसमें हम लोग डालेंगे शैम्पू। शैम्पू से बैड स्मेल ख़त्म होती है और शैम्पू से बहुत अच्छा एक स्मेल आता है, अगर आपको पता होगी तो, क्योंकि शैम्पू में बहुत एक अच्छी खुशबू रहती है। तो शैम्पू का डाल दे। उसके बाद में इसमें ही हम लोग डालेंगे ये साबुन, ये बर्तन घसने का साबुन है। आप चाहे तो कपड़े धोने का साबुन भी ले सकते हैं। तो मैंने ये विम साबुन ली हूँ। आप चाहे तो जो कपड़े धो, जिससे आप कपड़े धोते हैं वो ले सकते हैं या फिर डिश वॉशर भी ले सकते हैं। तो ये ले, उसके बाद में इनको क्या करना है, कद्दूकस कर लेना है। मतलब हमको ये पूरा एक साबुन नहीं चाहिए, बस थोड़ा सा कद्दूकस चाहिए, मतलब कद्दूकस करके चाहिए। तो मैंने थोड़ा सा अच्छी तरह से कद्दूकस कर ली हूँ। तो आप देख रहे हैं मेरे जो साबुन है वो कद्दूकस करके हो गया है। उसके बाद में हम लोग डालेंगे इसमें ही विनेगर। नॉर्मली विनेगर सभी के घर पर रहता है, नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, नींबू का जो रस रहता है ना, तो एक नींबू के रस डालते। तो मैं विनेगर डालूंगी कम से कम दो से तीन टेबल स्पून के करीब विनेगर को डालें। उसके बाद में इसमें डालेंगे all Out. ये रेमेडी के सबसे मेन इंग्रेडिएंट्स बोल सकते हैं। तो इसको डालना है all Out को। नॉर्मली सभी के घर पे आज के ज़माने में तो all Out रहता ही है और ये all Out को निकालना भी बहुत मुश्किल नहीं है। ये all Out लग, मतलब कि लगाने से ही मच्छर जो है वो भाग जाती है। अगर आपको पता होगा तो मैं बता दूं कि मतलब all Out सिर्फ जलाने से मच्छर भाग जाती है। तो सोचो कि all Out में कितना ताकत रहता होगा मच्छर भगाने के लिए। तो आप क्या करें, ये all Out का जो ऊपर का रहता है ना, जो ये रहता है लकड़ी के जैसा, तो उसको निकाल ले और इसमें डाल देना है। तो all Out बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही डाल दी हूँ। लेकिन आप अगर स्पून से बोलो तो एक टेबल स्पून के करीब भी डालोगे तो भी चलेगा। तो मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही डाल दी। तो ये मुझे <laughs> कम से कम पंद्रह दिन तक बिल्कुल भी मेरे टॉयलेट में मच्छर नहीं चाहिए, इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाल दी। तो ये all Out को डाल दे। उसके बाद में हम स्पून तो नहीं लगा सकते क्योंकि इसमें all Out है, बाकी के सारी चीज़ें हैं। तो इसलिए क्या करें, एक कोई भी चीज़ें से क्या करें, इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर ले। तो आप देखोगे कि हमारी जो रेमेडी है वो तैयार हो गई। और ये रेमेडी बनाने के लिए हमारे घर पे जो चीज़ें थी हम लोग उसी से ये रेमेडी जो है वो तैयार किए हैं। ये रेमेडी हमारी तैयार हो गई है। इससे आप घसोगे तो आपकी जो टॉयलेट है इस तरह से चमकेंगे और इसमें मच्छर और मक्खियाँ तो बिल्कुल भी नहीं आएंगी।